दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों, ये वाली वीडियो का इंतज़ार आपको बहुत लंबे समय से था। तो ये वीडियो है आपकी पेंटिंग फाइन आर्ट सब्जेक्ट की, जो model test paper CBSE ने अपलोड किया था उसका हिंदी वर्जन। मैंने इसको ट्रांसलेट किया है हिंदी में और उसके बाद सॉल्यूशन के साथ आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ। तो शुरू करते हैं हमारी वीडियो को, जान लेते हैं इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी। और वो ये है कि बेटा आपका ये जो सेकंड टर्म का एग्ज़ाम है ये पंद्रह मार्क्स का आने वाला है, आप लोगों को इसके बारे में पता है और ये मात्र एक घंटे में आपको करना है, ये भी आपको पता है। कुछ जो क्वेश्चन पेपर है उसके ऊपर इन्होंने कुछ सामान्य निर्देश दिए हुए हैं, उनको देख लेते हैं। तो आपके प्रश्न पत्र में छः प्रश्न हैं, सभी प्रश्न आपको करने हैं। प्रश्न संख्या एक, दो, तीन, चार दो अंक वाले प्रश्न हैं और प्रश्न संख्या पाँच तीन अंक वाला एक प्रश्न है और आपका प्रश्न नंबर छः चार अंक का प्रश्न है। तो इस तरह से सिर्फ छः प्रश्न आपके इस पेपर में हैं। पहला प्रश्न है आपका, दो प्रसिद्ध मूर्तिकारों और उनकी कलाकृतियों के नाम बताइए जो उस समय भारत में गरीब लोगों की स्थिति को दर्शाती हैं। तो सबसे पहले तो है बेटा राम किंकर बैज की संथाल परिवार, आप इसमें दे सकते हैं। राम किंकर बैज ने संथाल परिवार मूर्ति के अंतर्गत संथाल जनजाति से संबंधित एक परिवार को चित्रित किया है। इस मूर्ति शिल्प में पत्नी पति पत्नी के एक जोड़े के साथ उनको उन्होंने चित्रित किया है। उनके साथ एक छोटा बच्चा भी है और कुत्ता भी उन्होंने चित्रित किया है। दूसरा चित्र मूर्ति शिल्प है बेटा आपका अमरनाथ सहगल की अनसुनी चीखें। बेटा यहाँ पर ना बार बार कहीं कहीं पे ना मैंने ऐसे ना मूर्ति शिल्प के बारे में चित्रित वर्ड लिख दिया है, तो ये चीज़ नहीं आएगी बेटा, इसका आप ध्यान रखना। मेरे से कई बार भूल हो जाती है, मैं छापा चित्र को चित्र या फिर मूर्ति को चित्र इस तरह से एक्सप्लेन कर देती हूँ, लेकिन मूर्ति शिल्प के लिए हम मूर्ति ही वर्ड ही यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे अमरनाथ सहगल की आप दूसरी है अनसुनी चीखें, तो अमरनाथ सहगल ने यह मूर्ति शिल्प कांस्य धातु से चित्रित किया है। इस मूर्ति शिल्प की चीख इतनी तेज थी कि इस पर उनको राष्ट्रपति पुरस्कार भी दिया गया। इस मूर्ति शिल्प में एक गरीब परिवार को चित्रित किया गया है। परिवार में पिता एवं एक बच्चे को चित्रित किया गया है जो कि भ्रष्टाचार, शोषण एवं गरीबी के शिकार है। दूसरा क्वेश्चन है बेटा जो आपको दिया गया है कि अपने अध्ययन के पाठ्यक्रम में से दो ग्राफिक प्रिंटों के नाम बताओ जो मानव आकृतियों पर आधारित संरचना को दर्शाता है। इन प्रिंटों को बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली विधि और सामग्री का नाम भी आपको बताना है। तो उसका नाम है दीवारों से सरोकार, अनुपम सूद की है ये। इस छापा चित्र के अंतर्गत अनुपम सूद ने एक विधवा महिला को चित्रित किया है। उसके सामने उसके पति का मृत शरीर चित्रित है जिसका सिर्फ पैर वाला भाग ही चित्रकार ने चित्रित किया है। चित्र में कलाकार ने महिला के चेहरे को काले रंग से चित्रित किया है जो कि उसके अस्तित्वहीन होने को दर्शाता है।
यह सामाजिक रूप से हमारे समाज में महिलाओं की दृष्टि दृष्टि को, महिलाओं की स्थिति को दिखा रहा है ये वाला चित्र। और दूसरा चित्र है बेटा बच्चे, जो कि बनाया है सोमनाथ होर ने। और सोमनाथ होर ने बच्चे कलाकृति में उन्होंने तीन बच्चे और उनकी माँ को चित्रित किया है। एक अन्य महिला आकृति को भी इस कलाकार ने इस चित्र में बनाया है। यहाँ पर कलाकार ने समाज के दो वर्गों को दिखाया है, जहाँ पर तीन बच्चे और माता गरीबी से बेहाल हैं और मरणासन स्थिति में हैं, वहीं दूसरी ओर चित्रित महिला इस परिवार के प्रति सहानुभूति रखती चित्र में नजर आ रही है। क्वेश्चन नंबर तीन है बेटा, भारत में लोक पुनः जागरण काल के पिता कौन थे जिन्होंने लोक कला को सीखने के लिए बंगाल के ग्रामीण इलाकों की यात्रा की? उनकी रेखा की अभिव्यक्त करने की शक्ति आधुनिक भारतीय कला की वैकल्पिक पहचान बनी। तो क्या करना है, इसके आधार पे कलाकार को पहचानना है, उसका नाम बताना है और उनकी कला के कम से कम चार तत्वों के आधार पर उनके कार्य का वर्णन करना है। तो लोक कला से, लोक पुनर्जागरण काल या लोक कला से प्रेरित कलाकार थे हमारे यामिनी राय। तो वे कलाकार जिन्होंने भारत में लोक पुनर्जागरण काल की शुरुआत की तथा लोक कला को सीखने के लिए बंगाल के ग्रामीण इलाकों की यात्रा करी, उनका नाम था यामिनी रॉय। बेटा इसको जैमिनी रॉय भी बोलते हैं, जो कि थोड़ा सा अंतर है बंगाल और नॉर्थ साइड में प्रोनाउंसिएशन का, ठीक है। तो यामिनी राय का जन्म हुआ था अठारह सौ सतासी ईस्वी में पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा जिले में बेलियाटोर नामक स्थान पर। एक छोटे से जमींदार परिवार में इनका जन्म हुआ। बचपन से ही इनकी चित्रकला में रुचि थी, ठीक है। यामिनी राय की कला में जिन तत्वों को हम देख सकते हैं वो ये हैं। सबसे पहला है रेखा। तो यामिनी राय ने चित्रों की पहचान उनकी रेखा से की जाती है। यामिनी राय ने लगभग सभी कलाकारों से हटकर मोटी काली लयदार रेखाओं का प्रयोग अपने चित्रों में किया है। दूसरा रंग, यामिनी राय ने अपने चित्रों के लिए जल रंग को माध्यम बनाया और उन्होंने जल रंग की टेपरा तकनीक में काम किया। विषय क्या चुने उन्होंने? तो यामिनी राय ने अपने चित्रों के विषय भारतीय लोक कला से प्रभावित थे। चित्रों के आधार पर उनकी कला को आधुनिक लोक कला की श्रेणी में रखा जाता है। चौथा पॉइंट है प्रतीकात्मक चित्रण। यामिनी राय ने अपने चित्रों को प्रतीकात्मक रूप दिया हुआ है। उन्होंने कहीं पर भी छाया प्रकाश का गुण अपने चित्रों में प्रस्तुत नहीं किया। उन्होंने अपने चित्रों में सपाट रंगांकन को ही महत्व दिया है। तो हमने चारों कला तत्वों के आधार पर यहाँ पर यामिनी राय की कला को बताने का प्रयास किया है। क्वेश्चन नंबर फोर है बेटा, राजा रवि वर्मा को अकादमिक यथार्थवादी शैली, यथार्थवाद की शैली में महारत हासिल थी और रामायण महाभारत जैसे लोकप्रिय महाकाव्यों के दर्शन को चित्रित करने के लिए इस्तेमाल करते थे। महाकाव्यों पर इतने चित्र लोकप्रिय हो गए उनके कि कईयों का तो लिथोग्राफ और ओलियोग्राफ की मदद से प्रिंट तैयार किया गया और बाजार में बेचा गया। आपके बनाए गए चित्र लगभग सभी लोगों के घरों में कैलेंडर की तरह प्रयोग में लाए गए।
तो राजा रवि वर्मा की संरचना व्यवस्था के आधार पर आप राम समुद्र का मद मर्दन करते हुए चित्र को क्यों तो पसंद करते हो और क्यों नापसंद करते हो, ये चीज़ आपको यहाँ पर बतानी है। तो बेटा राजा रवि वर्मा का जन्म हुआ 1848 में केरल के किलीमनूर में। उनका संबंध त्रावणकोर के राज परिवार से था। बचपन से ही चित्रकला में रुचि थी। राजा रवि वर्मा की आरंभिक शिक्षा उनके चाचा से हुई, जिनका नाम था राज वर्मा। उनकी कला पर यूरोपियन प्रभाव देखा जा सकता है। यूरोपियन प्रभाव के कारण ही उन्होंने यथार्थवादी शैली में चित्रांकन किया और तेल रंगों का प्रयोग किया। भारत में सर्वप्रथम तेल चित्रण रवि वर्मा के द्वारा ही किया गया। यहाँ पर ये अभी के बदले आएगा रवि वर्मा के द्वारा ही किया गया। इसी कारण उन्हें भारत का रेम्ब्रा भी कहा जाता है। आप बात करते हैं उनके चित्र समुद्र का मदमर्दन की। तो राम समुद्र का मन मर्दन करते हुए चित्र राजा रवि वर्मा ने 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में कैनवास पर बनाया और तेल रंगों से बनाया। यह चित्र वर्तमान में मैसूर की चित्रशाला कर्नाटक में सुरक्षित है। तो उच्चतम संयोजन व्यवस्था के आधार पर चित्रकार ने इसकी संरचना की है। चित्र में श्री राम को समुद्र के किनारे शिला पर क्रोधित मुद्रा में बाएं हाथ में धनुष व दाहिने हाथ में तीर पकड़े हुए दिखाया गया है। उनके वस्त्रों से पवन के बहने का एहसास हो रहा है। समुद्र से किनारे की ओर तेजी से आगे बढ़ती लहराएं शिलाओं से टकराकर सफेद दूध की तरह बिखरी हुई दिखाई पड़ रही हैं, जबकि दूर की लहरों के बीच तीन मानव आकृतियां दिखाई गई हैं। मध्य में बड़ी आकृति समुद्र देव की है, जो दोनों हाथ ऊपर उठाए मानो श्री राम से ऐसा ना करने की प्रार्थना कर रहे हों, जबकि दो छोटी महिला आकृति जो समुद्र देव की पत्नी प्रतीत होती हैं, भयभीत हैं तथा अपने पति की जीवन रक्षा के लिए श्री राम से क्षमा याचना कर रही हैं। पृष्ठभूमि में गहरे रंगों के मिश्रण से आकाश को दिखाया गया है, जिसके मध्य में आकाशीय बिजली चमक रही है। इस चित्र में रंगों की इतनी सौम्यता है कि किसी का भी ध्यान ये अपनी ओर आकर्षित करने में सक्षम है। इस चित्र में यूरोपियन शैली के गुण, छाया में प्रकाश का प्रदर्शन, रेखीय चित्रण में आत्मा का आभार प्रकट होता है। तो बेटा ये था आपका क्वेश्चन नंबर फोर। इसके साथ आपको एक ऑप्शन में भी क्वेश्चन दिया गया है। अगर आपको ये वाला क्वेश्चन नहीं आता तो आप नीचे वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। ये क्वेश्चन है आपका कि हमारे भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का वर्णन करना है और इसमें प्रयुक्त रंगों के प्रतीकात्मक महत्व को बताना है और भारतीय राष्ट्रीय झंडे में अशोक चक्र और प्रयोग में लाई गई चौबीस तीलियों का भी प्रतीकात्मक महत्व बताना है। तो देख लेते हैं ये वाला प्रश्न भी। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज तीन रंगों वाला अर्थात तिरंगा भारत के लोगों का गौरव और उनके लिए अंतर्राष्ट्रीय पहचान का प्रतीक है।
भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज जिसको कि तिरंगा नाम दिया गया है, उसका लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो तीन अनुपात दो है। यह ध्वज तीन समानुपातिक क्षैतिज रंगीन पट्टियों से निर्मित है। सबसे ऊपर केशिया रंग, मध्य में सफ़ेद और नीचे हरे रंग की पट्टी से मिलकर बना है। बीच की सफ़ेद पट्टी में उसकी चौड़ाई के बराबर गहरे नीले रंग से बना चौबीस तीलियों वाला धर्मचक्र है, जिसे अशोक चक्र भी कहा जाता है। अशोक के सारनाथ स्तंभ के शीर्ष से इसको लिया गया है। अब था आपसे पूछा गया था कि प्रतीकात्मक अर्थ बताइए प्रयुक्त तीनों रंगों का। तो तीन रंग जो प्रयुक्त हैं इसके अंदर, पहला है केसरिया रंग और ये दिखाता है साहस व बलिदान को। दूसरा है सफ़ेद रंग, ये दिखाता है सच्चाई को, सत्य को और शांति को। तीसरा है हरा रंग, ये दिखाता है समृद्धि और खुशहाली को। अब इसके बाद आपसे दूसरा पॉइंट में पूछा था कि 24 तीलियों का प्रतीकात्मक महत्व आपको बताना है। तो प्रतीकात्मक महत्व है कि 24 तीलियां चक्र की 24 घंटे दिन और रात को अभिव्यक्त करती हैं। 24 घंटे दिन और रात धर्म के मार्ग पर निर्माण हेतु चलने हेतु चलते हुए प्रगति के पथ पर आगे बढ़ते रहना है तथा देश को विकास के ऊंचाइयों पर पहुंचाना है। इस भावना के साथ धर्मचक्र अशोक चक्र को ध्वज के मध्य में स्थान यहाँ पर दिया गया है। तो बेटा ये थे आपके दो नंबर वाले प्रश्न, चार प्रश्न जो कि आपके दो नंबर में आने वाले हैं। उसके बाद आपका पांचवा प्रश्न है और बेटा ये आपका तीन नंबर का एक प्रश्न है और इसके अंदर आपसे पूछा जा रहा है कि पेंटिंग में पेड़ और प्रकृति की पृष्ठभूमि में पीले, सफ़ेद और लाल साड़ी के साथ चित्र के केंद्र में तीन महिलाओं को चित्रित किया गया है। पेड़ के पीछे एक महिला को गहरे काले और भूरे रंग से कान पर हाथ लगाए चित्रित किया गया है, जिससे दर्शकों का ध्यान स्वतः ही उस पर चला जाता है। सबसे पहले तो चित्रकार का नाम पहचानना है, तो मुझे लगता है आप सभी ने इस चित्र को पहचान लिया होगा। इस चित्र का नाम है हल्दी चक्की और इसके चित्रकार हैं अमृता शेरगिल। सेकंड पे आपको कलाकृति का नाम बताना है और उसमें प्रयोग किए जाने वाले कला तत्वों को बताना है। थर्ड है बेटा आपको ग्रामीण महिलाओं की दैनिक गतिविधि कलाकृति में देख पा रहे हो तो ये चीज़ आपको बतानी है। तो पहले का आंसर हो गया चित्रकार का नाम अमृता शेरगिल है। दूसरा, दूसरे का आंसर हो गया कि कलाकृति का नाम हल्दी चक्की है। अब इसकी विशेषता तो हर रंग है, हल्दी चक्की चित्र अमृता शेरगिल ने तेल रंगों का इसमें प्रयोग किया है और कैनवास पर तेल रंगों से इस चित्र को बनाया है। दूसरा है बेटा छाया में प्रकाश का प्रयोग भी इस चित्र में चित्रकार ने किया है। यूरोपियन प्रभाव के अंतर्गत चित्र में छाया में प्रकाश का प्रयोग अमृता शेरगिल ने किया है, जिससे कि चित्र में यथार्थता स्वतः ही उत्पन्न हो गई है।
थर्ड है बेटा आपका रेखा। तो चित्र में पतली लयदार रेखाओं का प्रयोग किया गया है। रेखांकन बसोली शैली से मेल खाता हुआ प्रतीत होता है। पोत की बेटा अगर मैं बात करूं तो पोत होता है धरातल, यानी कि वो स्पेस जहाँ पर चित्र बनाया जाता है, जैसे कि कागज, दीवार, लकड़ी, शिला, पत्थर, है ना। तो इस चीज़ को कहते हैं पोत या धरातल। तो चित्र बनाने के लिए धरातल के रूप में कैनवास का प्रयोग यहाँ पर अमृता शेरगिल ने किया है। अब कैनवास क्या होता है, तो एक तरह का मोटा कपड़ा कैनवास होता है जो कि हैंडमेड होता है। बेटा इसके बाद तीसरे क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या ग्रामीण महिलाओं की दैनिक गतिविधि कलाकृति में आपको दिखती है। तो शेरगिल ने क्षेत्र में ग्रामीण महिलाओं की दैनिक दिनचर्या को निपुणता से यहाँ पर चित्रित किया है। चित्र में चार महिलाओं को चित्रित किया है, जिसमें कि एक महिला के हाथ में हाथ चक्की के हैंडल पर है, जिससे प्रतीत होता है वह चक्की चला रही है, जबकि दूसरी महिला उसके सामने बैठी है। पास ही पेड़ के तने का सहारा लेकर बैठी एक बालिका भी चित्रित की गई है। एक आकृति इनसे कुछ दूरी पर दो पेड़ों के बीच से झांकती हुई प्रतीत हो रही है, जैसे कि इनकी बातों को सुनने का प्रयास कर रही हो। बेटा आपके पास पांचवें क्वेश्चन में भी आपको एक ऑप्शन दिया गया है, अगर आपको पहला प्रश्न नहीं आता तो आप दूसरा कर सकते हैं। और दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, कलाकृति जो दिखाती चेहरे रहित एक औरत के शरीर को जिसने नीली बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी बांधी बांधी हुई है, साड़ी के पल्लू से उसने एक बालिका को आश्रय दिया हुआ है जो अपने घुटनों पर लेटे हुए एक वयस्क बीमार आदमी की देखभाल कर रही है। तो इस महिला आकृति ने सार्वभौमिक माँ का कद हासिल कर लिया है। तो बताना क्या क्या है इसमें, कलाकृति और कलाकार का नाम आप पहचान गए होंगे। कलाकृति का नाम है मदर टेरेसा और बनाने वाले हैं एम एफ हुसैन। दूसरा है बेटा कलाकार द्वारा इस पेंटिंग में किन भावनाओं को प्रकट किया गया, तो देख लेते हैं किन भावनाओं को यहाँ पे कलाकार प्रकट कर रहा है। तो कलाकार के द्वारा इस चित्र में ममता, सहयोग, मानवीय संवेदनाओं को दर्शाया गया है। इस चित्र में विश्व प्रसिद्ध ममतामयी मदर टेरेसा तथा उनकी संस्थाओं द्वारा किए जा रहे मानवीय संवेदना से परिपूर्ण विभिन्न कार्य रूपों को दर्शाया गया है। बेटा तीसरा प्रश्न यहाँ पर आपका है कि आपकी समझ के अनुसार इस पेंटिंग में केंद्रीय महिला आकृति कौन सी है। संक्षेप में कुछ सौंदर्य गुणों की सराहना करें जिनकी आप इस कलाकृति में प्रशंसा करते हैं, या जो आपको अच्छा लगा वो बता दो बेटा इस चित्र में। तो इस तरह से तो हमको लगता है कि इस चित्र में सफ़ेद साड़ी वाली महिला को केंद्रीय आकृति दर्शाया गया है, इनको मदर टेरेसा के रूप में पहचान मिली है। इस महिला आकृति ने नीले बॉर्डर वाली सफ़ेद साड़ी पहनी हुई है जिसके पल्लू से वह एक बालिका को आश्रय प्रदान कर रही है।
इसके साथ ही उनके घुटनों पर एक वयस्क बीमार आदमी लेटा हुआ है, जिसको वह दाहिने हाथ से आशा, धैर्य तथा हिम्मत रखने का संकेत दे रही है। चित्र में तेलीय और एक्रेलिक रंगों का अद्भुत संयोजन चित्रकार ने यहाँ पर दिखाया है। शांत और सौहार्दपूर्ण रंगों का प्रयोग चित्र में किया गया है। चित्र को तीन भागों में बांटकर चित्रकार ने अपनी भावनाओं को अभिव्यक्ति दी है। जीवन की तमाम खुशियों को समेटे हुए हरे रंग की पत्तियां भी चित्रकार ने यहाँ पर बखूबी चित्रित की हैं। बेटा अब है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स और बेटा ये क्वेश्चन नंबर है आपका चार नंबर का, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका चार मार्क्स का क्वेश्चन होने वाला है। देख लेते हैं क्या पूछ रहे हैं ये लोग। तो निम्नलिखित मापदंडों के आधार पर बंगाल स्कूल की, बंगाल स्कूल पर एक निबंध लिखो। और किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना है? उद्भव, विकास, कलात्मक विशेषताएं, कला में भारतीय पुनर्जागरण को बढ़ावा देने के लिए भारतीय विषयों का उपयोग, और चौथा भी अपने पसंदीदा कलाकार का नाम बताना है और उनकी कलाकृति का वर्णन करना है। तो बेटा शुरू करते हैं। तो बंगाल शैली, बंगाल स्कूल की कला पर निबंध हमको ये लिखना है। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे पॉइंट उद्भव और विकास। तो बंगाल शैली का उदय हुआ बीसवीं शताब्दी में, किया अवनींद्रनाथ टैगोर ने कलकत्ता के सरकारी कला विद्यालय में प्राचार्य प्रोफेसर ईवी व्हेल की प्रेरणा से इन्होंने बंगाल शैली का सूत्रपात किया। बंगाल शैली को भारतीय पुनर्जागरण काल से भी नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसका उदय तब हुआ जब भारत में राष्ट्रवादी आंदोलन के चलते भारतीय चित्रकला के विद्यार्थियों ने ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरोध में केवल आवाज़ ही बुलंद नहीं की, बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधाधुनकरण करने से भी अपने आप को अलग कर लिया। अब इस चित्र की कलात्मक विशेषताएं बतानी है, चित्र की नहीं सॉरी बेटा, बंगाल शैली की। तो वॉश पद्धति का प्रयोग बंगाल शैली में एक तो सबसे ज़्यादा किया गया है, है ना, कि बंगाल शैली के स्वर प्रमुख विशेषता वॉश पद्धति का प्रयोग है। वॉश पद्धति पर आधारित चित्रांकन सर्वप्रथम बंगाल शैली में देखने मिलता है। भारतीय कला में वॉश पद्धति पर आधारित चित्र सर्वप्रथम अवनींद्रनाथ टैगोर ने बनाए थे। इन्होंने वॉश चित्रण जापानी कलाकार ताइक्वान एवं हिसिंदा से सीखी थी। दूसरा है बेटा, अब पारंपरिक अजंता राजस्थानी एवं मुगल कला के समान रेखांकन। तो बंगाल शैली के चित्रों की विशेषता बंगाल शैली में प्रयोग होने वाली रेखाएं हैं। बंगाल शैली के कलाकारों ने अपने चित्रांकन में परंपरावादी रेखांकन को महत्व दिया है। बंगाल शैली के चित्रकार अपने चित्रों में अजंता की रेखा, कोमलता, लय व लालित्य को बेहतर ढंग से प्रस्तुत करने में सफल रहे। इन चित्रों में मुगल पर राजपूत शैली पर, मतलब मुगल और राजपूत ये पर ना होकर बेटा और आ जाएगा, राजपूत शैली का प्रभाव भी यहाँ पर देखने मिलता है। इसका प्रमुख उद्देश्य संपूर्ण विश्व में भारतीय कला को उसकी पहचान और सम्मान दिलाना था।
जल रंगों का प्रयोग बंगाल शैली में हुआ है और विभिन्न माध्यमों में कलाकार ने इनका प्रयोग किया है, जैसे वॉश पद्धति में किया है, टेम्परा पद्धति में किया है इत्यादि। कला में पुनर्जागरण को बढ़ावा देने के लिए भारतीय विषयों का प्रयोग, ये जो आपसे एक और क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया, मतलब ये वाले पॉइंट के आधार पे हमें ये निबंध लिखना है। तो कला में पुनर्जागरण को बढ़ावा देने के लिए बंगाल शैली के कलाकारों ने भारतीय विषयों का अंकन किया। पुनर्जागरण का अर्थ होता है फिर से जागना। यह वह समय था जब भारतीय कलाकार कंपनी शैली तथा ब्रिटिश कला का अनुकरण करने लगे थे, जिससे कि भारतीय कला को निम्न श्रेणी की कला कहा जाने लगा। इस समय अवनींद्रनाथ टैगोर के साथ साथ कुछ और कलाकार आगे आए, जिसमें कि नंदलाल बोस, असित कुमार हलदर, क्षेमेंद्रनाथ गुप्त, अब्दुल रहमान चुगताई, राम गोपाल विजयवर्गीय, देवी प्रसाद राय चौधरी प्रमुख थे। इन्होंने भारतीय कला को पहचान दिलाने के लिए भारतीय कला, अजंता, मुगल, पहाड़ी, राजपूत, इनके अंदर बहुत से प्रयोग लाए। विषयों एवं कला तकनीकों का भी प्रयोग किया गया। बंगाल शैली में मेरे पसंदीदा कलाकार का नाम अवनींद्रनाथ टैगोर है। अवनींद्रनाथ टैगोर का जन्म सात अगस्त अठारह सौ इकहत्तर में हुआ। जरूरी नहीं बेटा आप अवनींद्रनाथ टैगोर के बारे में लिखो, अगर आपको नंदलाल बोस पसंद है तो आप नंदलाल बोस का विवेचन भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो इनका जन्म अठारह सौ इकहत्तर में कलकत्ता के जोड़ासांको में टैगोर परिवार में हुआ था और क्योंकि इन्होंने जन्म टैगोर परिवार में लिया था, इस कारण शुरू से ही वो अपने दादा, पिता व बड़े भाइयों की तरह कला को समर्पित थे। उन्होंने वॉश पद्धति की ईवी हिवेल, उन्होंने ईवी हिवेल की प्रेरणा से बंगाल स्कूल की स्थापना करी, जो भारतीय कला को पुनर्जागरण के नाम से भी बाद में ये विख्यात हुई। अवनींद्रनाथ का जो प्रसिद्ध चित्र है वो है यात्रा का अंत। इस चित्र को अवनींद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में जल रंगों की वॉश एवं टेम्परा विधि से चित्रित किया था। चित्र बंगाल पत्रिका प्रवास में प्रकाशित हुआ था। इस चित्र में ऊँट को पीले भूले रंग से तथा उसकी पीठ पर लादे भारी भरकम सामान को नीले, काले, भूरे व पीले रंगों के उचित संयोजन से रस्सियों से बंधा हुआ दिखाया है। थके हारे व भूखे प्यासे ऊँट की मनोदशा व कष्टों को उसकी आधी खुली आंखों से निढाल पड़े शरीर से यात्रा के अंत के रूप में अभिव्यक्त किया है। इस चित्र को जीवन संध्या नाम से भी जाना जाता है। यह चित्र अवनींद्रनाथ टैगोर का अंतिम चित्र था, इसलिए रच इसके बाद इन्होंने रचना छोड़ दी। किसके बाद? रविन्द्रनाथ टैगोर जी की मृत्यु के बाद। चित्र में ऊँट की पीठ पर लगा भारी बोझ मालिक द्वारा किए जा रहे चरम शोषण का और जुल्मों का प्रतीक है। फिर भी यह जानवर अपने मालिक के प्रति वफादार बने रहना चाहता है, इसलिए पूरी हिम्मत और साहस के साथ फिर से उठने का प्रयास कर रहा है। तो बेटा ये था आपका modeltest paperpainting का हिंदी मीडियम में। आशा करती हूँ बच्चों आपको पेपर समझ आया होगा। अब आप सब लोग इस पेपर को अपने पास कहीं ना कहीं नोट करके ज़रूर रख लें।
और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। दोस्तों के साथ भी मेरी वीडियो शेयर कर दें जिससे कि और बाकी बच्चे भी इसको देख पाएँ। चैनल बेटा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।